गाइस, हमारी कंट्री के अंदर legal age, minimum legal age marriage की क्या है, बताएं जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर बताइए। तो आपने बिल्कुल सही आंसर लिखा होगा, महिलाओं के लिए minimum legal marriage age, age जो है वो 18 साल है और पुरुषों के लिए ये एज 21 साल है, राइट। बट एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको ये बता रहा हूं कि कैबिनेट ने डिसाइड किया है कि महिलाओं की लीगल मैरिज एज को 18 साल से बढ़ाकर 21 साल किया जा रहा है। एंड ये डिसीजन लिया गया है Jaya Jaitly के पैनल के रिकमेंडेशन के आधार पर। तो Jaya Jaitly कमेटी भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है Jaya Jaitly कमेटी किससे रिलेटेड है, तो महिलाओं की मैरिज की लीगल एज 18 से 21 साल करने का रिकमेंडेशन इस कमेटी ने दिया है। इस कमेटी के बारे में हम थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्म-, निर्मला सीतारमण जी ने अपनी बजट की स्पीच में यह प्रपोजल रखा था पिछले साल कि जो भी गर्ल्स मदरहुड में एंटर करती हैं, जो भी बच्ची माता बनती है, मदर बनती है, तो मदर बनने की एज जो है वो क्या होनी चाहिए, इस पर एक कमेटी जो है वो, अ, बननी चाहिए, इसका जो है वो उन्होंने प्रपोजल रखा था। साथ ही साथ हमारी कंट्री के अंदर मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट्स बहुत ज्यादा है। बताएं आप मुझे कि हमारी कंट्री के अंदर एमएमआर मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट कितना है, बताएं जरा कि मदर्स बेबी को जो बर्थ देती है उस दौरान जो मदर्स की मृत्यु होती है, तो ये जो दर है हमारा जिसे हम कहते हैं मातृ मृत्यु दर, ये काफी ज्यादा है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए कमेटी बनाई जाए, ऐसा प्रपोजल पिछले साल बजट की स्पीच में निर्मला सीतारमण जी ने रखा था। साथ ही साथ हमारी कंट्री के अंदर कुपोषण की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, न्यूट्रिशन से रिलेटेड, अ, जो प्रॉब्लम्स हम लोग को देखने को मिल रही है, माल न्यूट्रिशन की, ये बहुत ज्यादा है, राइट। तो स्पेशली अगर महिलाओं की बात करें, माताओं की बात करें, तो इनमें बड़े इश्यूज हैं माल न्यूट्रिशन को लेकर, इसको इंप्रूव करना, तो इसके लिए एक कमेटी बनाई जाएगी, तो इसका जो है वो प्रपोजल बजट की स्पीच में रखा था। फिर जब ये टास्क फोर्स बनाया जा रहा था, ये कमेटी जब बनाई जा रही थी, उस समय इस कमेटी को एक एडिशनल टास्क जो है वो सौंपा गया। टास्क ये था, यानी कि इसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस में ये भी चीज लिखी गई थी कि माताओं और शिशु के स्वास्थ्य एवं पोषण स्थिति और विवाह एवं मातृत्व की उम्र के परस्पर संबंध की जांच करना। मतलब ये जांच करना कि मदर की, यानी कि एक गर्ल की मदर बनने की एज और वो बच्चा, दोनों के हेल्थ को जो है वो ध्यान में रखना है। इसकी जांच जो है वो करनी है कि किस उम्र में एक लड़की है, एक गर्ल जो है वो मदर बन जाए और जब बेबी हो उनका तो वो भी सुरक्षित हो, सेफ हो, हेल्दी हो और मदर भी हेल्दी हो। तो इस चीज की जांच करना कि मदरहुड की एज और वो बेबी कि इसकी जांच करना बहुत जरूरी है, बेबी की हेल्थ की जांच करना बहुत जरूरी है, राइट। तो इस पर जो है वो इसको कमेटी को टास्क सौंप दिया गया, या इस टास्क फोर्स या इस पैनल को, Jaya Jaitly panel को टास्क सौंप दिया गया। इसने पहला रिकमेंडेशन ये दिया कि जो बच्चियों की जो उम्र है मैरिज की, गर्ल्स की, वुमेन की जो उम्र जो होनी चाहिए, मिनिमम एज जो होनी चाहिए मैरिज की, वो 21 साल कर दो, ये इसका रिकमेंडेशन था। दूसरा ये था कि सरकार को लड़कियों की स्कूलों और कॉलेजों तक पहुंच को बढ़ाने पर कार्य करने चाहिए। साथ ही साथ जो स्कूल्स और कॉलेजेस दूर दराज के एरियाज में है, यानी कि बच्चियां का रेसिडेंट, अ, एक लोकेशन पर है, स्कूल कॉलेजेस बहुत दूर है, तो इस बीच ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी सरकार प्रोवाइड कराए, तो ये रिकमेंडेशन दिया, राइट, इस कमेटी ने। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि स्कूल के अंदर सेक्स एजुकेशन यानी कि यौन शिक्षा जो है वो प्रोवाइड की जाए। साथ ही साथ स्कूल में स्किल्स यानी कि कौशल और व्यवसाय की ट्रेनिंग, अ, यानी कि बिजनेस की ट्रेनिंग स्कूल में ही बच्चियों को दी जाए, जिससे कि वो स्कूल पास आउट होने के बाद तुरंत उनको जॉब मिल सके, एम्प्लॉयमेंट में वो अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो दे सकें। और ये भी तक कहा गया कि इन सिफारिशों को प्राथमिकता में रखा जाना चाहिए, प्रायोरिटी में रखा जाना चाहिए इन रिकमेंडेशन को, क्योंकि जब तक इन्हें लागू नहीं किया जाएगा, यानी कि इन जो रिकमेंडेशन को जब तक लागू नहीं किया जाएगा और महिलाओं को सशक्त नहीं किया जाएगा, महिलाओं को एम्पावर नहीं किया जाएगा वाया एजुकेशन, एजुकेशन के माध्यम से, तब तक विवाह आयु संबंधी कानून अपेक्षित रूप से प्रभाव, अ, या प्रभावी नहीं होंगे, इफेक्टिव नहीं होंगे जैसा हम चाह रहे हैं ये जो कानून है। क्योंकि आपको आज भी बताया गया कि आज की डेट में भी चाइल्ड मैरिजेस हमें देखने को मिलती है। इवन आज की डेट में भी कम उम्र में जो वुमेन है वो मदर बनती है, राइट, और ये बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है मदर के लिए भी और बेबी के लिए भी। इवन कमेटी ने ये चीज भी रिकॉर्ड करी कि हमारी कंट्री के अंदर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट यानी कि जो शिशु मृत्यु दर जो हमें देखने को मिलती है वो आज की रेट में इतनी ज्यादा इसीलिए भी है क्योंकि कम उम्र में एक वुमेन जो है वो मदर बनती है, और कम उम्र में जब वुमेन रहती है और जब वो मदर बनती है, बेबी को बर्थ देती है, तो बेबी हेल्दी नहीं होते हैं और एक साल के अंदर या पांच साल के अंदर जो है वो उनकी मृत्यु हो जाती है बेबीज की, राइट। तो दिस इज द केस। तो इसीलिए कहा गया कि जो ये मैरिज की उम्र जो 21 साल की करने की बात की जा रही है वो स्पेशली मदरहुड को भी ध्यान में रखते हुए की जा रही है, राइट। तो ये पॉइंट भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड साथ ही साथ कमेटी ने यह भी कहा कि ये रिकमेंडेशन पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर आधारित नहीं है, ये रिकमेंडेशन महिला सशक्तिकरण के लिए है, ये रिकमेंडेशन जेंडर पैरिटी के लिए भी है। जैसे कि मेल की जो शादी करने की उम्र है वो 21 साल है, तो 18 साल से बढ़ाकर 21 साल फीमेल की भी की जाएगी, तो ये जेंडर पैरिटी रहेगी, जेंडर इक्वालिटी रहेगी। आप बताएं मुझे कि यूनाइटेड नेशन का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर कौन सा है जो कि जेंडर इक्वालिटी की बात करता है, तो आप इसमें यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल वाला भी क्लॉज लिख सकते हैं कि जो गर्ल की एज जो बढ़ाई जा रही है, मेल की एज के बराबर वुमेन की एज जो है वो की जा रही है, फीमेल की एज जो की जा रही है मैरिज के मिनिमम एज मैरिज के मामले में, तो जेंडर पैरिटी को जो है वो रिफ्लेक्ट करता है, जो कि यूनाइटेड नेशन का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के टारगेट को भी अचीव करेगा इस कॉन्टेक्स्ट में भी, राइट, मैरिज के कॉन्टेक्स्ट में भी। और साथ ही साथ कमेटी ने यह भी कहा कि एजुकेशन और लाइवलीहुड तक पहुंच जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है और इसे बढ़ाना है, राइट, क्योंकि महिला अगर एजुकेटेड होंगी तो वो अपने डिसीजन जो है वो अपनी हेल्थ को लेकर भी जो है वो स्वयं ले सकेंगी, राइट। और देखिए ये सब चीजें जो आपने सुनी, आपको लग रहा होगा हाँ यार ये तो बहुत अच्छा है, अगर मिनिमम एज जो है वो अगर इंक्रीज कर दी जाएगी महिलाओं की मैरिज करने की 21 साल कर दी जाएगी, तो वो थोड़े यानी कि थोड़े टाइम बाद जो है वो मदर बनेगी, जो कि उनकी हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा और उनकी बेबी की हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा, राइट। बट क्या आपको पता है कि महिला अधिकार कार्यकर्ता जो है, वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट जो है, ये इस डिसीजन से खुश नहीं है। अब क्यों खुश नहीं है, तो इ-, इनका तर्क भी देख सुनो आप, तो आपको और अच्छी क्लैरिटी होगी एक टॉपिक पर और अच्छे से चीजों को और अच्छे पॉइंट्स जो है वो लिख पाएंगे डाइवर्सिफाई तरीके से आप। इनका कहना यह है कि अगर हमने मिनिमम मैरिज की age, minimum legal age marriage की अगर बढ़ा दी, तो जो यंग अडल्ट्स हैं, जो कपल्स हैं, जो ब-, जो कई बार जो है वो शादी कर लेते हैं भागकर, राइट, या इन जनरल भी कपल जो है वो शादी कर लेते हैं, तो इससे क्या होगा, वो कानून को तोड़ेंगे, राइट। और जब कानून को तोड़ेंगे तो हमारी कंट्री के अंदर क्रिमिनलाइजेशन बढ़ जाएगा। अब कानून को तोड़ना मतलब क्लियर सी बात है कि भाई आपने क्राइम किया है, राइट, कि आप कानून का जो है वो उल्लंघन कर रहे हो, तोड़ रहे हो उसको, तो, तो आप क्या हुए, क्रिमिनल हुए। तो क्रिमिनल केसेस इंडिया के अंदर ज्यादा बढ़ जाएंगे इस पॉइंट ऑफ व्यू से। वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट ने यह कहा है कि यह डिसीजन ठीक नहीं है। तो ये वाला भी आप, अ, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा एंगल इस टाइप का भी। एंड आज की रेट में कानून क्या कहता है, वो 21 साल और 18 साल की उम्र जो है वो आज की रेट में कानून ने प्रिस्क्राइब की हुई है। बट आपको पता है कि इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 का क्या कहता है कि आप मुझे बताएं, मैरिज एक्ट जो है हमारा स्पेशल मैरिज एक्ट और, अ, इंडियन मेजोरिटी एक्ट, इन दोनों में से जेंडर पैरिटी या जेंडर इक्वलिटी वाला कौन सा कानून है? तो इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 का जो कानून है वो जेंडर पैरिटी है। जैसे कि एक व्यक्ति को ड्राइविंग लाइसेंस कब मिलता है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, 18 साल की उम्र में।
एक व्यक्ति को वोट करने की शक्ति जो है वो कब मिलती है? 18 साल की उम्र में। वोट करने के अधिकार जो होते हैं एक व्यक्ति को, चाहे मेल हो या फीमेल हो, जैसे ही वो 18 साल की उम्र पे आते हैं और उसको क्रॉस करते हैं तो उनका वोटर आईडी कार्ड जो है वो बन जाता है। तो ये मेजोरिटी एक्ट की माइनर और मेजर, माइनर चाइल्ड बोलते हैं ना हम लोग कि एक व्यक्ति माइनर है, मतलब वो 18 साल से कम की उम्र के हैं, तो 18 साल जो एज जो प्रिस्क्राइब करी है, डिसाइड करी है, वो मेल और फीमेल के लिए इक्वल है, जेंडर इक्वलिटी, जेंडर पैरिटी वाली है, राइट, दोनों के लिए। बट मैरिज के केस में ये जेंडर पैरिटी नहीं है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। बट अब इसको जेंडर इक्वल जो है वो किया जा रहा है, कैबिनेट ने अप्रूव कर दी है इस चीज को। एंड एक और चीज, अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट दे रहा हूं, बताइएगा ये स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट है। हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत चाइल्ड मैरिज, बाल विवाह इलीगल नहीं है, गैर कानूनी नहीं है। बताएँ ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? ये स्टेटमेंट सही है। हिंदू मैरिज एक्ट 1955 जो है वो कहता है कि चाइल्ड मैरिज जो है वो इलीगल नहीं है, मतलब अलाउ करता है चाइल्ड मैरिज को। बट हाँ, उसमें यह भी है कि अगर किसी नाबालिग वर या वधू इनके अनुरोध पर विवाह को शून्य घोषित किया जा सकता है, यानी कि अगर कोई जैसे माइनर नाबालिग वर या वधू है, अगर वो नहीं चाह रहे हैं कि, या फिर उनकी अगर मैरिज हो गई और वो बाद में बोल रहे हैं कि यार हम, हमें जो है फोर्सफुली कराया गया, हम मैरिज नहीं करना चाहते, तो उनकी मैरिज को नल एंड वॉइड भी डिक्लेयर किया जा सकता है इस ग्राउंड पर। बट ये चीज ध्यान में रखिएगा आप, तो इस्लाम में जो माइनर की जो मैरिज है, राइट, तो वो वैध कब मानी जाएगी? मतलब कि नाबालिग के यौवन प्राप्त कर लेने के पश्चात विवाह को मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत वैध माना जाता है। मुस्लिम पर्सनल लॉ यानी कि इस्लाम जो है वो क्या कहता है कि माइनर की मैरिज जो है वो तब वैलिड कंसिडर की जाएगी जब माइनर प्यूबर्टी अटेन कर लेंगे। तो क्या ये सही है या गलत है, आप बताएँ मुझे, आपका क्या विचार है, आप बताएँ, क्योंकि कानून तो कह रहा है कि ये तो सही है, चाइल्ड मैरिज सही है, राइट। बट हमारा जो स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 और prohibition of child marriage act 2006 है, इसने मिनिमम शादी की एज जो है वो प्रिस्क्राइब करी है 18 और 21, राइट। बट चाइल्ड मैरिज हमारे यहाँ बैंड है, राइट, इलीगल है, राइट, बात समझ रहे हो। बट क्यों कह रहे हैं हिंदू लॉ और, अ, मुस्लिम लॉ कि चाइल्ड मैरिज जो है वो इलीगल नहीं है? गाइस बात ध्यान से समझना, हमारा इंडियन लॉ अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, स्टेट की बात करें, स्पेशली स्टेट मतलब आर्टिकल 12 के तहत स्टेट की जो डेफिनेशन है मैं उसकी बात कर रहा हूं, मतलब कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन, गवर्नमेंट। तो सरकार ने हमारे यहाँ ये मान के चलो समझने के लिए कि सरकार ने हमारे यहाँ ये डिसाइड किया है कि चाइल्ड मैरिज इलीगल है, बट चाइल्ड कौन सी उम्र को कंसिडर किया जाएगा, माइनर कौन सी उम्र को कंसिडर किया जाएगा, इसके लिए हम देखते हैं इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 को, राइट। इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 के तहत 18 साल के कम की उम्र के जो लोग हैं वो माइनर हैं और वो चाइल्ड की कैटेगरी में आ जाएंगे, तो चाइल्ड मैरिज की कैटेगरी हो जाएगी वो। बट हिंदू लॉज की बात करें या मुस्लिम लॉज की बात करें तो इसमें ये कोई 18 साल वाला क्लॉज नहीं है, तो वो अपनी जगह ठीक है, ये अपनी जगह ठीक है। बट आप बोलेंगे सर अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है तो किसकी मानी जाएगी, तो ऑब्वियस सी बात है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मानी जाएगी, right. Indian constitution is above all, right. तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है, लॉ इज अबव ऑल, कानून जो है वो सबसे ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये तर्क जो है वो देकर चाइल्ड मैरिज हमारे यहाँ देखने को मिलती है, राइट। तो ये वाली चीज ध्यान में रखना। अगर लिखा हुआ है कि हिंदू लॉ और मुस्लिम लॉ ये चाइल्ड मैरिज को इलीगल नहीं मानते हैं, लीगल मानते हैं, तो वो स्टेटमेंट करेक्ट होगा। इस तरीके की चीजें आपसे प्रीलिम्स में अक्सर पूछी जा सकती हैं, इस पर आपको ध्यान देना है। सो गाइज फाइनली अगर हम जैसे देखें कि आज की रेट में जो 21 साल की जा रही है एक फीमेल की उम्र, जो लीगल मैरिज की जो एज है उसको बढ़ाकर 21 साल किया जा रहा है, तो एक तो ये जेंडर न्यूट्रलिटी को भी सपोर्ट कर रहा है, जो कि United Nation sustainable development goals के टारगेट को भी अचीव करेगा। First point gender equality neutrality का, है ना। सेकेंड पॉइंट, इसके फायदे और क्या है, तो आप इसमें क्या एट द एंड फायदे मेंशन करेंगे हेल्थ को ध्यान में रखते हुए भी, कि इसमें हमें देखने को मिल रहा है कि मदर की हेल्थ भी और बेबी की हेल्थ ये इंप्रूव होगी, हमारी कंट्री के अंदर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट जो है वो रिड्यूस होगा, है ना। साथ ही साथ इसमें एक स्टडी के थ्रू आप ये स्टडी का भी मेंशन कर सकते हैं डेटा, इस स्टडी के थ्रू ये पता लगता है कि जो भी बेबी बर्थ लेते हैं उन मदर से जिनकी उम्र 10 से 19 साल के बीच की है, तो ऐसे बेबी स्टंड रिकॉर्ड होते हैं। स्टंड यानी कि नाटेपन की प्रॉब्लम उनमें होती है, उनकी हाइट नॉर्मल बेबी के कंपैरिजन में छोटी होती है, कम होती है as compare to those babies जिनकी मदर की एज 20 से 24 साल की उम्र की है, राइट। तो ये वाला पॉइंट भी आप जरूर मेंशन करिएगा, राइट। बट फिर भी हमारे इतने कानून भी है मिनिमम एज को लेकर भी, राइट। उसके बावजूद भी हम लोग को देखने को मिलता है कि आ, हम लोग को आ, देखने को मिलता है कि नाबालिग की जो है वो शादी हो जाती है। नाबालिग की शादी ही नहीं, हमें देखने को मिलता है कि सेक्सुअल इंटरकोर्स विद माइनर के केसेस भी हम लोग को नजर आते हैं, राइट। यानी कि माइनर के साथ जो है वो उनको मदर जो है वो बना दिया, राइट। तो ऐसे केसेस भी हम लोग को जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये सब चीजें हैं जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। बाकी अभी जो न्यूज आई है वो तो आप ध्यान में रखिए कि अब मैरिज की लीगल एज जो है वो बढ़ाकर महिलाओं के लिए 18 से 21 जो है वो की जा रही है, राइट, जिसको डिसाइड कर लिया है कैबिनेट ने कि इसको ये अब लीगलाइज कर रहे हैं। तो this is the whole topic guys. उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा।